सिद्धाद नगर जिने के 22 कोटवाली छेतर के असन हरे गाउं में लग रहे खड़ूंजों के लेकर गाउं के ही दो पक्सों में विवाद चल रहा था जिसके चब्ते गराम परधान ने समझोते के लिए दूसरे पक्स के लोगों को अपने घर बुलाया था और विवाद के दोरान गराम परधान के लोगों में से किसी ने दूसरे पक्स के एक यूवक को बोली मार दी आननफानन में उसे अस्पतार ले जायागा जहां इलाज के दोरान उसकी मौथ हो गई वही मर्तग विपुल सिंग की मा कुसिम सिंग ने बताया कि मेरे घर के सामने इंटरलोकिंग खड़ूंजा लगा जा रहा था जिसमें ट्राले लाने को लेकर विवाद हो गया था सुचना पाकर मौके पर SSP भारी पुलिस बल के साथ घठना स्तल पर पहुंचे और जर्द ही मामले के जाच कर सभी की गिरफतारी कर लिये जाएगा कितने लोग इन्माल थे इस घठना में है उनके घर के वी कास सिंग तक पर शानशी घर के सीथ कर लोग जाकर पारिया आपने घर पे बुगाए हैं, जाके सुरह सपाता कर लो. यहां जवनमुल, दिवा सिर लड़का, सब जने वनना क्या भूपनः बैठाई दिया लएंगे, वा सारी व सब का बैठाई. तो ने हमार चटका लड़का घर ही रहा, तो अपन बाद में गई जैसे हमार लड़का वक्ता अरिप चड़ह लागें तो इसे सब जने लबटी आए जाद गई नुवार बाद चीतु हो तरहां वो इसे सब जने घर में लबटी आए को तुरंद वो कमार रेन गोली तुरंद गाव असन हरी थाना बासी में सूचना प्राप्त हुई कि गाव में दो पक्षों में कुछ विवाद हुआ था विवाद के चलते आज बाचित कर रहे थे उसी के एक मर्द एक बख्ष के द्वारा दूसरे बख्ष के गोली चलाई गई इसमें विपुल नाम के विक्ति को सीने पर गोली लगी है उनको उनके परिवारी जन लेकर हॉस्पिटल बस्ती गए हैं जो परिवार वालों ने जो बताया जो उस टाइम पर वहां पर चश्नित गवा इनके द्वारा बतायागा कि प्रशान दाम के युवक्त ने गोली मारी है और उनके द्वार बतायागा है कि जो परदान के भाई हैं अभी तक परिवार की तरफ से कोई हमें तहरी प्राप नहीं हुई है किन्तु जो फोरी सूचना हमें मिली थी उसके आदार पर हमने एक को हिरासत में लिया है इससे हम पुष्टाज कर रहे हैं शेश लोगों के लिए हम तलाश कर रहे हैं और इसमें जो भी सूचना आगे मिलेगी आप लोग के साथ विश्चना जो गोली मारी गई है क्या लाइसेंसी थी क्या लाइसेंसी बंदुक से देखिए यह सब विवेजन के दूरानी क्लियर होंगी जिसा मैंने बताया कि अभी उन लोगों की हम तलाश कर रहे हैं और जैसे जो सूचना मिलेगी आपके साथ विश्चना आपके साथ